नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है ansh study guru में। मैं हूं आपका दोस्त सनी। दोस्तों, Dr Ram Manohar Lohia Awadh विश्वविद्यालय अयोध्या उत्तर प्रदेश की तरफ से एक नई नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है, इन सभी के बारे में फुल डिटेल्स आपसे डिस्कशन करने वाला हूं। तो दोस्तों, जैसे आपके 3 जुलाई से जो आपके एग्जामिनेशन प्रारंभ होने वाली है, MBBS फर्स्ट और सेकंड और थर्ड प्रूफ पार्ट 2 के जो आप दो हज़ार तीस के 2023 के जो आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं 3 जुलाई से, उसका परीक्षा केंद्र निर्धारित कर दिया गया है। उस चलिए फटाफट देख लेते हैं कि जो आपके परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं वो कहाँ बनाए गए हैं। तो दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेंशन किया गया है Dr Ram Manohar Lohia Awadh विश्वविद्यालय अयोध्या उत्तर प्रदेश। ये लिखा है अधिसूचना, लिखा है सभी को संबंधित सूचित किया जाता है कि 3 जुलाई से प्रारंभ होने वाली MBBS फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्रूफ पार्ट 2 2023 के सप्लीमेंट्री की जो परीक्षाएं संपन्न कराई जाने वाली हैं, कुलपति महोदय के अनुसार निम्नलिखित परीक्षा केंद्र पर निर्धारित किए जाएंगे। परीक्षा केंद्र एवं परीक्षा से संबंध संस्थानों का विवरण कुछ इस प्रकार से है। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेंशन किया गया परि-, निर्धारित परीक्षा केंद्रों का नाम और संबंध महाविद्यालयों का नाम, जिन जिन विद्यालयों का एग्जामिनेशन कराया जाएगा उसका यहाँ मेंशन किया गया है। जैसे श्री के एल शास्त्री स्मारक nursing college Sitapur, Hardoi bypass, Muktipur, Lucknow. इसमें 5 कॉलेज ऐसे हैं जिनका एग्जामिनेशन श्री के एल शास्त्री स्मारक नर्सिंग कॉलेज में कराए जाएंगे। वहीं आपके महामाया राजकीय एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज अंबेडकर नगर में भी कराए जाएंगे, उनका स्वकेंद्र एग्जामिनेशन कराया जाएगा। महा-, महामाया राजकीय एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज अंबेडकर नगर के एग्जामिनेशन के जो भी स्टूडेंट हैं उन सभी का स्वकेंद्र कराया जाएगा। तो दोस्तों, कुछ इस प्रकार से रहा आपका MBBS फर्स्ट और थर्ड और सेकंड ग्रुप के एग्जामिनेशन का आपका जो परीक्षा केंद्र है या सेंटर लिस्ट है वो कुछ इस प्रकार से रहा है और आपके एग्जामिनेशन 3 जुलाई से कराए जाएंगे। तो दोस्तों, ये रहा लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए और इसी प्रकार से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल ansh study guru से जुड़े रहिए। धन्यवाद साथियों।